दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनके पैर के उंगलियां समान्य होती हैं लेकिन कई ऐसे भी लोग हैं जिनके पैर के उंगलियां समान्य नहीं बलकि छोटी बड़ी होती हैं और उनके बारे में ऐसी कई बाते हैं जिनने जान लेना चाहिए ऐसे में आज हम आप सभी को बताने जा रहे हैं जिन लोगों के पैर की दूसरी उंगली जो है वो बड़ी होती है यानि ठीक अंगूठे के बगल वाली उनका सुभाव कैसा होता है और उनके साथ क्या क्या होता है जी हाँ आप सभी को बता दें कि हमारा सास्त्र के अनुसार भी वैक्ति के सिर से लेकर पैर तक अनेक तरह के लक्षन पाया जाते हैं इसी के साथ सास्त्र में इस बात का भी विशिश रूप से जुकिर है जिस वैक्ति के पैर के अंगूठे के ठीक बगल वाली उनकली यदि बड़ी है तो वो वैक्ति का जो सुभाव है विचार है वो किस तरह का होगा या उसका भविश्य कैसा होगा अगर किसी वैक्ति के पैर के अंगूठे के बाजू वाली दूसरी उंगली बड़ी होती है तो वो वैक्ति होती किस्मत वाला होता है और दूसरे लोगों से बिलकुल ही अलग ही माना जाता है कहा जाता है जिन लोगों के पैर के दूसरी उंगली बड़ी होती है वो भले ही काले होते हैं या सामले होते हैं लेकिन उनका फेस देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसी कारें इनके अंदर दूसरों को अपने ओर खीचने का गुन भी होता है लोग ना चाते वे भी इनकी ओर अपने आप खीचे चले आते हैं दरहसल आपने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जो देखने में बहुत गोड़े होते हैं बेदाग चहरा होता है लेकिन इसके बाउजूद भी आप उनकी तरफ अपने आपको खिचाव सा महसूस नहीं करते हैं तो आपको ऐसे लोगों की पैरों की ओड जरूर देखना चाहिए उनकी उंगलियां जरूर अंगुठे से छोटी होती होंगी यदि किसी महिला के पैर वाले अंगुठे की बगल वाली उंगली बड़ी है तो वो अपने पती से बहुत ही जादा प्यार करती है लेकिन कभी भी अपने प्यार को अपने पती से जाहिर नहीं करती है यानि कि व्यक्त नहीं होने देती है अपने प्यार का, इसका एक खास कारण तो हिस्ट की चाहर्ट भी होता है, लेकिन इसके अलाव़ भी एक खास कारण है इसलिए भी अपने पती को बहुत प्यार करने के माउजूद वो अपने प्यार का इजहार पती से नहीं कर पाती है तरहसल भारती लड़कियों के अंदर लोगलाज और लच्चा की ऐसी प्रविर्थी भर दी जाती है कि वो कभी भी अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाती क्योंकि उसे लगता है यदि वो अपने प्यार का इजहार खुझ से करेगी तो उसके पती उसके बारे में कुछ गलत ना सोच ले इसलिए चाह कर भी वो अपने प्यार का इजहार खुझ कर नहीं कर पाती है अपने इस गुन को छीपाने के लिए अकसर वो गुस्सा करते हैं दरशल यदि एराज की बात बताओं तो ऐसे लोग बहुत ही जादा गुस्सेवाले होते हैं लेकिन इनका ये गुस्सा जो होता है वोसे बाढ़ी होता है असल में ऐसे लोग अंदर से बहुत ही सांथ सौभाव वाले और अच्छे दिल वाले होते हैं जब तक कि इन्हें बहुत ही जादा पड़ेसान ना किया जाए ये गुसान नहीं करते हैं हलाकि वो अपने अंदर के इस भाव को किसी से जाहिर करना नहीं चाहते हैं इसलिए वो दूसरे के उपर गुसा भी करते हैं क्योंकि ऐसे लोग नहीं चाहते हैं कि उनके अंदर छिपे इस गुन का कोई दूसरा और फाइदा उठा ले जीवन में थोड़ी बहुत परिसानिया भी होती हैं लेकिन कुछ समय बाद ऐसे लोग अपने जीवन में काम्याबी की सीठी लगतार चलते जाते हैं क्योंकि शुरुआत में ऐसे लोगों के जीवन में परहसानिया आती है लेकिन मेहनत से इनको अपने जीवन में सफलता जरोन मिलती है दरशल हर किसी को बिना मेहनत के सफलता नहीं मिलती है इसलिए जीवन में उचाईयों को पाने के लिए करी मेहनत करने परती है क्योंकि सफलता पाने का कोई सौटकट नहीं होता है इसलिए उसके लिए रातों के निंद भी उरानी होती है लेकिन जिन लोगों के पैर के अंगोटे के बगलवाली उंगलियां बड़ी होती है उनके लिए ये 100% सही बात होती है उनकी लाइफ में कोई भी चीज लख बोल कर के नहीं होता है ऐसे लोग अपनी काम्याबी के लिए दिन रात एक कर देते हैं ऐसे लोग बहुत ही जादा उड़ जवान होते हैं और अगर किसी काम को हाथ में ले ले तो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं इन लोगों की इनर्जी जो है वो देखने लायक होती है इसके वि दोस्तों मुझे उमीद है आज की ये जानकारी आपको बहुत ही पसंद आई होंगी और आपके बहुत ही काम आने वाले हैं ऐसी और भी धिरू जानकारी के लिए अप लगातार हमारे चैनल पर बने रहे हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी और अधू जानकारी के सा फिर्जे मिलोंगे तब तक के लिए नमस्कार